मौसमी बीजेपी और congress के बीच सियासी तलखी हमेशा देखने को मिलती है, लेकिन Rahul Gandhi जिस तरह से Sadaiv Atal पहुँचे हैं अटल जी को श्रद्धांजलि देने के लिए, इसके सियासी मायने क्या है? क्या सियासी संदेश वो देना चाहते हैं? बीजेपी के लिए भी क्या कोई खास संदेश?
देखिए, बहुत Rahul Gandhi ने सोच समझ के ये फैसला लिया होगा, क्योंकि जो भी राहुल congress पार्टी के रणनीतिकार हैं, जो भी स्ट्रैटेजिस्ट हैं, उन्होंने ये फैसला सोच समझ के लिया होगा, क्योंकि जब Rahul Gandhi तमाम महापुरुषों और इंदिरा गांधी को श्रद्धांजलि दे रहे हैं, उसके बाद अगर वो यहाँ पे आ रहे हैं तो एक रणनीति के तहत कि जो आजकल की राजनीति है, नफरत की राजनीति है, हीन भावना से बाकी राजनीतिक विरोधियों को देखा जाता है, उनको निशाना बनाया जाता है, उनका मखौल और मजाक उड़ाया जाता है, एक झूठ की राजनीति है, इस तरह की बात लगातार congress कह रही है। और congress एक अलग पार्टी है, congress सिद्धांतों से जुड़ी पार्टी है, ये पूरी तरह से Rahul Gandhi बताना चाहते हैं। देखिए, इस पूरी कड़ी में आप एक चीज देखिए जो बहुत महत्वपूर्ण है, वो Rahul Gandhi जिनको राइट ऑफ कर दिया गया था, उनको उनकी पॉलिटिकल ऑबिचुरी लिख दी गई थी कि Rahul Gandhi अब कभी वापस नहीं आ सकते। जो इंसान अपनी पारंपरिक जो सीट है अमेठी, अपनी पारंपरिक कर्म भूमि, अपनी अपनी जो वजूद और वर्चस्व जहां से शुरू हुआ था गांधी परिवार का, अपनी लोकसभा सीट अगर वो खो देता है अमेठी, जहां पे उनके गांधी परिवार के तमाम लोग ने चुनाव लड़ा, वो शख्स अब कैसे पॉलिटिकल कमबैक करेगा? तो बिल्कुल जो है धरातल पर होके पूरे अंधकार के सियासी अंधकार से बाहर Rahul Gandhi इस bharat jodo yatra के जरिए जो है उभरे हैं मलिका। और बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि लगातार एक गेम चेंजर के तौर पर bharat jodo yatra congress के लिए कहीं ना कहीं साबित हो रही है। मैं चुनावी जीतों की बात ना नहीं कर रही, पर मैं एक परसेप्शन की बात कर रही हूं, क्योंकि लगातार ये परसेप्शन की ही लड़ाई है कि आप किस तरह से जनता के बीच नजर आते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक 24/7 पॉलिटिशियन है, बहुत ही मेहनती है वो। बीजेपी एक राष्ट्रवादी पार्टी है, देशभक्ति से ओतप्रोत है और राष्ट्रीय सुरक्षा के मस, मसलों पर मजबूत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अच्छे डिसीजंस ले सकते हैं, कड़े डिसीजंस ले सकते हैं, पर आप उसके पर उसके विपरीत अब Rahul Gandhi को खड़ा करने की कोशिश congress पार्टी की है कि Rahul Gandhi जनता से जुड़े हुए हैं, Rahul Gandhi का व्यक्तित्व जो है वो मेहनत का संघर्षशील है, Rahul Gandhi एक नेचुरल पॉलिटिशियन है, ऐसा नहीं है कि वो पार्ट टाइम पॉलिटिशियन है, और Rahul Gandhi बनावटी नहीं है, वो नेचुरल है।
जी जी
अगर उनको पॉलिटिकली नुकसान भी हो रहा है तो Rahul Gandhi अपनी बात मुखरता से कहने से गुरेज नहीं करेंगे।
जी।